स्वागत है आपका करंट अफेयर विद Akarsh में। आज के यानी 14 नवंबर 2023 के करंट अफेयर को जानेंगे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर वन, बोगोसागर 2023 युद्धाभ्यास भारत और किस देश की नौसेना के बीच हुआ? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बांग्लादेश। बोगोसागर 2023 युद्धाभ्यास भारत और बांग्लादेश की नौसेना के बीच हुआ। इसका पहला संस्करण 2019 को हुआ था। इस बार इसका चौथा संस्करण था। क्वेश्चन नंबर टू, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 11 नवंबर। हर साल 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। यह दिवस मौलाना अबुल कलाम आजाद की जन्म जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। ये भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। मरणोपरांत उन्नीस सौ बानबे में भारत रत्न से इन्हें सम्मानित किया गया। 2008 को मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने इस दिन को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की। इस साल की इसकी थीम है एक सतत भविष्य के लिए अभिनव शिक्षा। इनका जन्म सऊदी अरब में हुआ था। क्वेश्चन नंबर थ्री, राजा बलिंदर सिंह रोलिंग ट्रॉफी किसने जीती? सही आंसर है option number B, Maharashtra. Raja Balinder Singh rolling trophy Maharashtra ने जीती। राष्ट्रीय खेलों में पदक तालिका में पहले स्थान पर रहने वाली टीम को यह ट्रॉफी दी जाती है। उन्नीस सौ चौरानवे के बाद महाराष्ट्र ने पहली बार इस ट्रॉफी को जीता। 2007 से लगातार टीम सर्विसेज पहले स्थान पर थी और यह ट्रॉफी ले जाती थी। जगदीप धनखड़ जी ने इस ट्रॉफी को महाराष्ट्र को दिया। क्वेश्चन नंबर फोर, पंडित जवाहरलाल नेहरू की जयंती कब मनाई जाती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 14 नवंबर। हर साल 14 नवंबर को पंडित जवाहरलाल नेहरू की जयंती मनाई जाती है। इनकी जयंती को बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। 14 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को आधिकारिक तौर पर भारत में बाल दिवस घोषित किया गया। इस साल इसकी थीम है for every child every right. Question number five, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा 12 जीएसटी सेवा केंद्रों का अनावरण किया? सही आंसर है option number A, Gujarat. Gujarat के वापी में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 12 जीएसटी सेवा केंद्रों का अनावरण किया और मेरा बिल मेरा अधिकार योजना के प्रतिभागियों को मान्यता दी और उन्हें सम्मानित किया। गुजरात में ये 12 केंद्र अहमदाबाद, वडोदरा, सूरत, गोधरा, वापी, मेहसाणा, पालनपुर, गांधीनगर, राजकोट, भावनगर, जूनागढ़ और गांधीधाम है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिखे किस गाने को ग्रैमी अवार्ड 2024 के लिए नॉमिनेट किया गया?
सही आंसर है option number C, abundance in millet. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के गाने अबंडेंस इन मिलेट को 2024 के ग्रैमी अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया। इस गाने को फाल्गुनी शाह और गौरव शाह ने गाया है। इसे बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस की श्रेणी में चुना गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में नवरात्रि में गरबो सॉन्ग को लिखा है, जिसे इस गाने को ध्वनि भानुशाली और तुषार बागजी ने गाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले ऐसे राजनेता हैं जिन्हें ग्रैमी अवार्ड के लिए चुना गया। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अबूबा बीर दिशोम अभियान का शुभारंभ किया? सही आंसर है option number C, Jharkhand. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने वन पर वन पर निर्भर लोगों और समुदायों के वनाधिकारों का पट्टा दिए जाने के लिए शपथ ली है और उन्होंने ये योजना लॉन्च की, अबुआ बीर दिशोम अभियान। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में केरल, केरल सरकार ने किस मंदिर में भक्तों की सहायता के लिए आईएन मोबाइल ऐप लॉन्च किया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सबरीमाला मंदिर। सबरीमाला की पहाड़ियों पर स्थित सबरीमाला मंदिर में भक्तों के वनों में दिक्कत ना हो इसके लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया जिसका नाम है आईएन मोबाइल ऐप, केरल सरकार द्वारा। और ये सबरीमाला मंदिर की तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस राज्य में क्यूआर कोड वाली मतदाता पर्ची से मतदानों को मतदाताओं को दी गई? सही आंसर है option number A, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में क्यूआर कोड वाली मतदाता पर्ची मतदाताओं को दी गई है, जिसमें 80 वर्ष से अधिक और दिव्यांगजनों को इस कोड को स्कैन करके घर से ही मतदान दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, अलीगढ़ का नया नाम क्या होगा? सही आंसर है option number A, Harigarh. Aligarh का नया नाम हरिगढ़ होगा। अलीगढ़ के नगर निगम ने सर्वसम्मति से हरिगढ़ के नाम को प्रस्ताव को पारित कर दिया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में किसने पूर्वी बेड़े की कमान संभाली? सही आंसर है option number C, Rajesh Dhankhar. Rajesh Dhankhar ने हाल ही में पूर्वी बेड़े की कमान संभाली और ये राजेश धनखड़ जी की तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाल ही में किस देश की वायुसेना ने बी ट्वेंटी वन राइडर को ने अपनी पहली उड़ान भरी? सही आंसर है option number B, America. America के पहले वायुसेना के बी ट्वेंटी वन राइडर विमान ने अपनी पहली उड़ान भरी है और इस बी ट्वेंटी वन राइडर की तस्वीर है। ये दुनिया का सबसे छोटा बॉम्बर एयरक्राफ्ट है जिसकी रफ्तार 3600 किलोमीटर प्रति घंटा है। अभी तक अमेरिका को छोड़कर किसी भी देश के पास छठी जनरेशन का विमान नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाल ही में इजराइल ने किसे David Sling aircraft defence system बेचा?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, फिनलैंड। हाल ही में इसराइल ने गाजा संघर्ष के बीच David's Sling air defence system को फिनलैंड को बेचा है। David's Sling air defence system America और इसराइल ने मिलकर बनाया है। क्वेश्चन नंबर 14, हाल ही में चंद्रमोहन का 80 वर्ष की आयु में निधन हो गया, ये कौन थे? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अभिनेता। चंद्रमोहन जी का 80 वर्ष की आयु में निधन हो गया, ये अभिनेता थे और ये इनकी तस्वीर है। आपने इन्हें साउथ इंडियन फिल्मों में देखा होगा। क्वेश्चन नंबर 15, हाल ही में वार्षिक नौसेना शिक्षा सोसाइटी सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पोरबंदर। गुजरात के पोरबंदर में वार्षिक नौसेना शिक्षा सोसाइटी सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया और ये सम्मेलन के समय की तस्वीर है। चलिए आ जाते हैं आज के यानी 14 नवंबर के इतिहास की ओर। 1681 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल को अलग रियासत बनाने की घोषणा की। अठारह में भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का जन्म इलाहाबाद में हुआ। अठारह में नियाग्रा फॉल्स में बिजली संयंत्र ऑपरेशन शुरू किया गया। 1908 में अल्बर्ट आइंस्टाइन ने प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत पेश किया। 1918 में चेकोस्लोवाकिया गणराज्य की स्थापना हुई और टीजी मासरिक राष्ट्रपति बने। 1921 में communist part communist party of Spain की स्थापना हुई। 1922 में ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन यानी बीबीसी ने यूनाइटेड किंगडम में रेडियो सेवा शुरू की। 1955 में कर्मचारी राज्य बीमा निगम का उद्घाटन किया गया। उन्नीस सौ सत्तावन में प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिन के अवसर पर बाल दिवस की आधिकारिक घोषणा की गई। 1973 में लंदन के बाजार में सोने के मूल्य में भारी कमी आई, जिसके कारण निवेशकों का लाखों डॉलर का नुकसान हो गया। 1975 में मैड्रिड समझौते पर हस्ताक्षर करने के साथ स्पेन में स्पेनिश सहारा के क्षेत्र में अपनी उपस्थिति को स्वीकार कर लिया। उन्नीस सौ चौरासी में नासा के नाटो थ्री उपग्रह का प्रक्षेपण किया गया। 2001 में अफगानिस्तान युद्ध में अफगान नॉर्दर्न अलायंस सेनानियों ने राजधानी काबुल पर कब्जा किया। 2008 में मून इम्पैक्ट प्रोब चाँद की सतह पर उतरा। 2013 में सचिन तेंदुलकर ने क्रिकेट से संन्यास लिया। Thank you very much. अगर आप लोग को ये वीडियो सेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।